नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसी रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आएगी। तो आप सोच रहे होंगे कि ये क्या है और किस चीज़ का बना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे बनता है, और आगे हम वीडियो में आपको ज़रूर बताएंगे ये किस चीज़ का बना। यहाँ हम bread की रेसिपी बना रहे हैं जिसे हम bread milk कहते हैं। जो bread milk की रेसिपी बहुत ही viral हुई है, बस उसी को हम बनाने वाले हैं। बस इसमें थोड़ा सा चेंजेस करेंगे। तो यहाँ हमने एक कढ़ाई रख लिया है, कढ़ाई में हमने घी डाला है। घी थोड़ा सा गर्म हो चुका है। एक bread लेंगे, bread को ऐसे उलट पलट कर सेक लेंगे अच्छे से। दूसरा भी bread लेंगे, इसमें बचे हुए घी में सेक लेंगे हम अच्छे से। बस थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए तब तक हमें सेकना है। देखिए दोनों bread को उलट पलट कर हम सेक लेंगे अच्छे से। आप दो से तीन bread भी बना सकते हैं, आप जितना आपके परिवार उस हिसाब से बना सकते हैं। यहाँ हमने सिर्फ दो bread का बनाया है। अब इसके ऊपर से हम milk डालेंगे। ये देखिए साइड साइड में milk डाल दें। आप और भी ज़्यादा milk ले सकते हैं तो वो थोड़ा और भी क्रीमी हो जाएगा। यहाँ हमने देखिए तकरीबन आधा लीटर से कम दूध इस्तेमाल किया है हमने। ये देखिए दूध थोड़ा सा पक के आधा हो गया है। ऐसे धीमी आंच पे इसे धीरे धीरे पकने दें। ये देखिए धीमी आंच पे साइड साइड से पक के थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा, रबड़ी का फ्लेवर आएगा इसमें। अब इसे बीच बीच में ऐसे दूध को ऐसे ऊपर से किनारे से डालते रहेंगे। यहाँ हमने थोड़ा सा दूध और लिया है, इसमें हम एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर को डाल देंगे। यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर ऑप्शनल है, लेकिन हम कस्टर्ड पाउडर डाल देंगे। इससे क्या है, bread का स्वाद बहुत ही टेस्टी लगने लगता है। तो ये देखिए कस्टर्ड पाउडर डालने से जो दूध का बैटर है बहुत ही गाढ़ा हो जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। ऊपर से चीनी डाल दे। आप इस अगर इसे हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप इसके चीनी के जगह पे हनी भी डाल सकते हैं। ये देखिए चीनी धीरे धीरे मेल्ट हो जाएगा। उसके बाद ये देखिए पक के उथल पुथल करते हुए ये थोड़ा सा टूट गया है bread. तो ये टूटा फूटा रहेगा तभी अच्छा लगेगा। आप इसे चम्मच से डायरेक्ट उठा के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए ऊपर से काजू बादाम से ऐसे गार्निश कर देंगे। काजू बादाम इसमें ऑप्शनल है, लेकिन आप ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्टी लगता है और क्रंची फ्लेवर आता है इसमें। तो हमारा bread milk बनके तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म परोसिए और खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपका मीठा खाने का मन है तो ये झटपट बन भी जाता है तकरीबन पाँच मिनट में।